चाप्टर शुरू करने से पहले चलिए कुछ चीजे रिवाइस कर लेते हैं आप यहाँ देख सकते हैं कि रैखिक बहुपद में घात एक होता है, द्वी घाती बहुपद में दो होता है, अत्री घाती बहुपद में घात तीन होता है जहाँ पर A शुरूने के बराबर नहीं है और A, B, C और D अचर है हम शुरू करेंगे सबसे पहले टॉपिक से रैखिक बहुपद के शुन्यकों का आलेखिये निरूपन हम जानते हैं कि किसी बहुपद का शुन्यक क्या होता है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि बहुपद का शुन्यक आखिरकार उस बहुपद के बारे में क्या बताता है इस सवाल का उत्तर हम आगे देखेंगे लेकिन उससे पहले एक महत्वपून कॉंसेप पढ़ेंगे माल नीजे कि Px बराबर 2x प्लस 3 एक बहुपद है तो यहाँ x की जगा माइनस 3 बाइ 2 रखने पर हमें 0 मिल जाएगा यानि कि x बराबर माइनस 3 बाइ 2 बहुपद Bx का शुन्यक है चलिए अब इस बहुपद को दूसरे नजरिये से देखते है और इस बहुपद का ग्राफ खीचते है इस बहुपद को हम y बराबर 2x प्लस 3 भी लिख सकते है और इसका ग्राफ बनाने के लिए हमें कम से कम दो बिंदू चाहिए तो हमने पहले इस प्रकार एक टेबल बना लिया अब x की कोई भी दो मान इसमें रखेंगे तो हमें y का मान मिल जाएगा अब हम इन दो बिंदू को y एक्वरस टू 2x प्लस 3 का ग्राफ बनाएंगे तो हमें कुछ इस प्रकार का ग्राफ मिलेगा क्या आप बता सकते हैं कि यहां यह रेखा क्या दर्शा रही है यहां पर यह रेखा बहुपद पी एक्स को दर्शा रही है लेकिन यहां पर सबसे इंट्रेस्टिंग बात यह है कि यह ग्राफ बहुपद के शून्यक को भी दर्शा रहा है चलिए देखते हैं कैसे आपको याद होगा कि बहुपद का शून्यक वेह मान होता है जहां पर बहुपद का मान शून्य होता है अब आप इस ग्राफ को देखिए और बताईए कि इस रेखा पर वाई का मान शून्य कहां पर है यहां देख सकते हैं कि y का मान 0 इस बिंदू पर है और इसी बिंदू पर यह रेखा x अक्ष को काट रही है जिसके निर्देशांग है और यहां पर ध्यान दीजे कि इस बिंदू का x निर्देशांग यह बहुपत का 0 है यानि कि हम किसी बिंदू बहुपत का ग्राफ देखकर उसके 0 बता सकते हैं है न मज़ेदार बात चलिए अब ध्यान दीजे कि रेखिक बहुपत प x बराबर a x प्लस b के रूप का है जहां a बराबर 2 है और b बराबर 3 है और बहुपत का 0 माइनस b बाई a रूप का है चलिए एक बात देख लेते हैं कि इस वीडियो में हमने क्या क्या पढ़ा हमने पढ़ा कि एक रेखिक बहुपत का ग्राफ x अक्ष को केवल एक बिन्दू पर प्रतिछेद करता है जिसका x निर्देशांक है उस बहुपत का 0 होता है इसे अपनी कॉपी में बना लीजे और यह भी अपनी कॉपी में लिख लीजे अरे वाह हमने एक टॉपिक कवर कर लिया जिसमें हमने रेखिक बहुपत की शूनेकों का आलेखिय निरूपन देखा चलिए तब आगे बढ़ते हैं